देखें शाहिरी से किसको क्या मिला क्या नहीं मिला यह नहीं मैं जानता मुझे एक बहुत बड़ा कुनबा मिला बहुत बड़ा परिवार मिला आप तमाम लोग मिले देव मनी सर की सरपरस्ति मिली मेरे लिए पिता तुल्ले है नवीन भाई जैसे बड़े भाई मिले नवीन चतरवेदी साहब मादब आई आप तमाम लोग बैठें दुबिलाल, मोहित, किस-किस का नाम लूँ अरचना जी है तो यह बहुत-बड़ा परिवार मेरा बना लेकिन जब मैं 2010 में बंबई आया तो मेरे सर पे किसी ने हाथ रखा और मुझे अपने घर से 14-1500 किलोमे तरतूर जो एक घर मिला वो वर्ट वरक्ष वहां बैठा है उनको हम नवीन चतरवेदी कहते हैं बड़ी बहुत पुन्ने भूमी से आते हैं मतुरा से इनका संबन्द है तो जाहिर बात है मतुरा से हैं तो ब्रज बोलते हैं और ब्रजभाशा से प्यार होना भी हो बहुत जाहिर सी बात है लेकिन बड़ा नूठा इनका रचना कर्म रहा शुरुआत में इन्होंने हिंदी कविता से की ब्रज में कविताएं कहीं छंद कहें फिर ये घजल की तरफ माइल हुए तो इन्होंने इंदुस्तानी में घजले कहीं उर्दु में घजले कहीं पिर को ये लगा कि घजल ब्रज में भी होनी चाहिए और जबकि ब्रज का जो विदान है वो बिलकुल उर्तु जैसा है जो खड़ी बोली और ब्रज के बीच की जो कुछ समागम सा है वही उर्तु का तो इन्होंने ब्रज में घजल कह दी अब येर मैं तो मराठी भी जानता हूँ मैं तो मराठी भी बोलता हूँ तो मैं तो मराठी में भी घजल कह दूँगा तुरों ने मराठी में भी घजल कह ली इनको कहा कि मुझे तो गुजराती भी आती है मैं तो कच्छी भी आती है मैं तो उसमें भी घजल कह दूँगा अब मैं तो उस दिन का इंतजार कर रहा जब ये मत्रे के चतरवेदी मुझे कहें कि सिदार देख सिंदी में घजल सुन एक पंजाबी में सुन इतने गुणियानी वेक्तित्व और इतना सहज वेक्तित्व मतलब मेरे दोनों बतीजों की शादी हो चुकी पोते पोतियों वाले हो चुके बड़े भाई लेकिन फिर में इनसे इतनी लिवर्टी लेता हूँ, खुब मजाग करता हूँ बड़े भाई हैं लेकिन मेरा दोस्ती वाला रिष्टा है और जब मैं इनकी शायरी बढ़ता हूँ तो एक-एक लफ्स से इस्तिफादा करता हूँ हम एक एक लफ्स सिखाता है बहुत आसानी से बहुत सहिचता से बड़ी गहरी बात कह जाते हैं और ये बरसों के रियाज के बाद ये चीज़ आती है प्यास को प्यार करना था केवल प्यास को प्यार करना था केवल एक अक्षर ना बदल पाए हो प्यास को प्यास को प्यास को प्यार करना था के वल एक अक्षर ना बदल पाए हमोरे कोर्शेर देखिए बुला दिया है जो तूने तो कुछ मलाल नहीं कहीं दिनों से मुझे भी तरह ख्याल अब मैं उनको दावत देते हुए बस ये तो नहीं कमगा कि वो क्या सुनाएं क्या नहीं आज उनकी पूरी मर्जी में छोड़ता हूं आप प्रच, हिंदी, उर्दू, पराथी, पंजामी, बंगाली आज सब छूटे आपका स्टेज और आपकी दोस्त सबसे पहले नवीन नवा सहाब आपको बहुत-बहुत साधवाद देना चाहता हूं देवमणी पांडे जी, अमर्त रबाटी जी, पिछले तीन दशक से हम लोग जिन दिनों के लिए तरसे थे, वो दिन पिछले तीन-चार वरशों में आपने संभव करके दिखला है, नवीन साधियो, मैं खास करके बच्चों से कहना चाहता हूं, कि जब हम लिखना या पढ़ना शुरू करते हैं, तो रोज हमको लगता है हमको कोई बुलाए, हमको सुने, हमको मन चुमले, लेकिन दीरे-दीरे ऐसा लगने लगता है यार क्या पढ़नेगा, जिसको पढ़ना होगा पढ़ लेगा, तो अब यहां आगर प्यास और भूख थोड़ी कम होने लगती है, और तालियों की गड़का है अच्छी सबको लगती है, पर ऐसी त्रशना नहीं रह जाती है, तो जहां आपको समझ में आए, मैं आज अपने मिन की चीज़ें पढ़ना चाहता हूं, आपक की बातों को हमने रात दिन सोचा बहुत है, क्या कहेंगे सब, हमें इस बात की चिनता बहुत है, और यह चटोरी जीब यह चटोरी जीब ही भरमा रही है हम सभी को, यह चटोरी जीब ही भरमा रही है हम सभी को, पेट भरने के लिए तो पाओ भर आटा बहुत है यह चटोरी जीब ही भरमा रही है हम सभी को, पेट भरने के लिए तो पाओ भर आटा बहुत है और मैं अपने पूछ पता जी और मादा जी को याद करते हुए यह शेर पढ़ता हूँ कि आप फूलों और फलों की बात ही क्यों कर रहे हैं आप फूलों और फलों की बात ही क्यों कर रहे हैं वरक्च है मादा पता और वरक्च की चाया बहुत है आप फूलों और फलों की बात ही क्यों कर रहे हैं और मेरी बिटिया बेड़ी है यहाँ पूनम कहां गई इन दोनों बिटियाओं को याद करके शेर पढ़ता हूं सुन्दर कांड में एक चौपई आती है आदरने कि त्रण धर ओट कहत वैदे ही अब सुनिएगा जानकी की वन्ष जाओ जानकी जानकी की वन्ष जाओ धर्म ध्वज गिरने न देना जानकी की वन्ष जाओ धर्म ध्वज गिरने न देना अरे दुष्ट रावन के लिए तो एक ही तिनकाब होता है जान की की वन्ष जाओ धर्म भज किरने न देना दुष्ट रावन के लिए तो एक ही तिनकाब होते हैं अच्छा ये शेर जम मैंने बढ़ा तो मेरे कुछ प्रोश मित्र बोले यार सब थोड़े रावन होते हैं तो मैंने का बात तो सही है यार तो एक पलट कर भी शेर कह रहा हूं आदरणिया सीमा जी मेरी बात से सहमद होंगी कि आज भी सरवत्र कुछ ऐसे पुरुष्पी है जगत में आज भी सरवत्र कुछ ऐसे पुरुष्पी है जगत में जिनका कहना है कि रागव के लिए सीधा बहुत है आज भी सरवत्र कुछ जो सीमा जी सही कह रहा हूँ न आज भी सरवत्र कुछ ऐसे पुरुष्मी है जगत में जिनका कहना है कि रागव के लिए सीधा बहुत है देखो हम यहां अधिकांश पढ़ने लिखने वाले लोग हैं और हम यह जानते हैं कुछ न कुछ घटनाएं हमारे इर्दिकर्द जो होती हैं वहां से हमको inspiration मिलता है और फिर हम कोई न कोई तस्वीर बनना दिया हम सब पढ़ने लिखने वाले लोग हैं इसमें से अधिकांश देख दो बरस पहले एक मित्र की मृत्यों होगी आपको मैं बाद में बता दूँगा पूछने पर पता चला को उनको cancer था और संयोक की बात कुछ दिन पहले ही उनसे मेरी बात हुई थी और बातों बातों में बहुत बार संकेत में काफी चीज़ें बोल जाती हैं जो बाद में समझ में आती है उन बातों को मैंने इस गजल में लेने का प्रयास किया है इसके बाद मैं अनुमत ही लूँगा कि कश्ट आया कश्ट आया तो डर गए सारे कश्ट आया तो डर गए सारे अपनी अपनी दगर गए सारे उसकी डलिया में थे खिलोने कुछ भीडा ही बिखर गए सारे उसकी डलिया में थे खिलोने कुछ भीडा ही दिखर गए सारे पहले भरपेट खीर खाई पहले भरपेट खीर खाई फिल छेद पत्तल में कर गए सारे गरहस्ती के शेर हैं अगर समझ में आजाएं तो और उम्रतराज आद्मियों को ज़्यादा समझ में आएंगे क्यों अर्चना जी सही कह रहा हूँ न कि कष्ट आया कष्ट आया तो डर गए सारे अपनी अपनी डगर गए सारे उसकी डलिया में थे खिलोने कुछ भीड आई बिखर गए सारे पहले भरपेट खीर खाई फिर छेद पत्तल में कर गए सारे ब्रजवासा में युग को जुग कहा जाता है बातन बातन में अपनी बिलें यह जुगन है तो यह देखें में तो जिस पे जिस पे बैठे हुए थे जुगों से जिस पे बैठे हुए थे जुग्गों से दोस उसी सर पे धर गही सारे जिस पे बैठे हुए थे जिस पे बैठे हुए थे जुग्गों से दोस उसी सर पे धर गही सारे और अच्छे लोग भी होते हैं ऐसी बात नहीं है तो कुछ अच्छे लोग भी होते हैं कि गंधवाले गंधवाले विनम्र होते हैं गंधवाले विनम्र होते हैं फूल जितने थे जर गए सारे फूल जितने थे जर गए सारे और अंतिम शेर मेरा अनुभव का शेर है आपका भी अनुभव हो सकता है और नहीं हो तो मेरा नवेदन आपसे आप इस बात का अनुभव करें द्वार का धीश से मिला जो भी बहुत ध्यान से सुनिएगा कि द्वार का धीश से द्वार का धीश से मिला जो भी उसके भंडार भर गही सारे उसके भंडार भर गही सारे Thank you very much. मैं ब्रच की दूसरी के जल सुना देता हूं. एक कहावत है कि रोते रोते आखों का सूख जाना या कहते हैं आखों का पानी मर जाना या आखों का पानी नहीं मरना और हम सब जानते हैं कि कंकर कंकर में शुवशंकर विद्यमान हैं हम सब के अंदर कहीं नहीं शंकर का तत्वत अस्तित्तों में है तो वे कौन सी घटनाए हैं वे कौन सी दशाए हैं जब एक सामान्य व्यक्ति में हमको भूतनात भूलानात के दर्शन होने लगते हैं ऐसी कुछ घटनाओं को मैं आपके सामने रखता हूं प्रजबासा की घजल है कि खुस्क अखियान में खुस्क अखियान में अच्छा उसके पहले एक बात हो रहा है कि कृष्ण को भी नटराज कहते हैं और शिव को भी नटराज कहते हैं दोनों को नटराज कहा जाता है कि खुस्क अखियान में जो पानी है बहुत ध्यान से सुनना बच्चों खास करके आपसे निवेधन करता हूँ तोगा आपको नहीं शायरी करनी है परानी बातों में से कैसे तहे निगाली जाती है उसके लिए मैं आपसे निवेधन करता हूँ कि खुश्क अगियान में जो पानी है करने की आवश्यक्ता है उन बातों को समझने की आवश्यक्ता है कि खुश्क अखियान में जो पानी है यही नटराज की निसानी है और प्रीत की रीत हम नचोड़ेंगे प्रीत की रीत हम नचोड़ेंगे और यह बिमारी तो खान दानी है प्रीत की रीत हम न छोड़ेंगे यह बिमारी तो खान दानी है यही नटराज की निसानी है जो प्रेम करता है वो शंकर है यही नटराज की निसानी है जीवन का आरंब आता है एक आशा होती है समापन आते आते या तो संतोष आ जाता है या करना पड़ता है लेकिन उसके मध्य में क्या है जो मध्य में होता है वो हमेशंगर बनाता है कि आदे में आस अन्त में संतोस आदे में आस आदे अनी अजल शुरुआत आदे में आस अन्त में संतोस मध्य विसपान की कहानी है यही नडराज की लिजानी है आदमे आस अंतमे संतोस और मध्य बिसपान की कहानी है यही नडराज की निसानी है हमने कल हूँ बितायो हस हस के हमने कल हूँ बितायो हस हस के आज हूँ हस के मात खानी है यही मिटराज की निजानी है Thank you very much